Hello and welcome friends, Google Sheets सीखने की सीरीज में मैं सुरज आपका स्वागत करता हूँ और आज की ये वडियो Google Sheets की है Google Sheets में खास क्या है क्या सीखने वाले हैं यहाँ पर देख सकते हैं Student का Rule Number लिखा हुआ है Name है Computer English Maths के Marks है और फिर इनका Total किया गया है और यहाँ पर average निकाल गया है अब इसके लिए हमें chart design करना है तो यहाँ पर chart कहां से design करेंगे सबसे पहले इस पूरे data को आप ले लीजिए selection में तो यहाँ तक का पूरा data जहां तक है record लिखा हुआ है यह पूरा selection में ले लिया मैंने अब हमें insert पर सीधा जाना है और यहाँ से कहां चला जाना है सीधा chart पर जाना है जैसे chart पर जाएंगे तो एक chart create हो जाएगा तो आप देख सकते हैं chart create हो चुगा है अब हमें करना क्या है अब दिखिए इसको मैं हलक से दिखाता हूँ आपको थोड़ा चोटा करके दिखाता हूँ यह हमारा chart है इस task pane को हम close कर देते हैं और इस chart को मैं उठा कर ले आता हूँ इधर इस side में ताकि आपको दोनों ही एक साथ अच्छे तरीके से दिखाई पड़े तो यह आप देख सकते हैं आपकी यह कुछ इस तरीके से आपका चार्ट बना हुआ है चार्ट की size को थोड़ा बड़ा कर देता हूँ यहाँ पर click करके तो यह कुछ इस तरीके से आपको दिखाई पड़ेगा यह देखिए अब यह चार्ट में आपको सारी चीजें एकदम असपस रूप से नजर आएंगी किसका नंबर सबसे ज़्यादा है उसका यह जो pillar है वो सबसे बड़ा होगा तो यहाँ पर देख सकते हैं नेहा के marks कुछ ज़्यादा है और इसलिए यहाँ पर देखिए कुछ इस तरीके से इनको marks मिला हुआ है पुल मिला के 208 नंबर है ठीक है